गोड इवनिंग फ्रेंड्स बंसी विष्णोई एक बार फीस से स्री लंका के गाल सिटी से आपका स्वागत हैं फिलहाल मैं मेरी होटल में हूँ यहां पे जो भी मैं आपको इसका बाद में टूर दे दूंगा कि कौन सी जगे पे हो और यहां पे कैसे आया क्या किया हो सब पता दूंगा लेकि फिलहाल हम आने के बाद नादों के फ्रेस होके थोड़ देर तक रेस्ट कर रहे थे और अभी हम जा रहे हैं घूमने के लिए गॉल सीटी को एक्स्प्लोर करते हैं साम को यहां पे ठंडा मौसम होता है दिन को बहुत ज्यादा गर्मी है और हम जिस के बाद सीटी सेंटर आ जाएगा ओके तो यह बहुत खूबसूरत जगह है यहां पर गाउं जैसा ही लागा है मजा रहे है कुल मिला के गुमने का तो अब हम चलते हैं इस तरफ अब हम देख पा रहे हैं कि इस सीटी कितनी साफ सुत्री और क्लीन है नव प्लास्टिक यहां पर कई भी प्लास्टिक नहीं दिखेगा अब हम चलते हैं थोड़ा सा आगे चलने के बाद हमें पैट्रोल पंपे लोगों की लाइन दिख रही है देख लीज़े आप तो अब हम प्लास्टिक नहीं दिखाता हूं अब मैं तो इनके साथ में था और इनका नाम है चानक्या बुद्धिमान तो बहुत ही अच्छे इंसान है और इनों ने डिसकाउंट देने की कोशिश की मैंने बोला नहीं नोई डिसकाउंट फुल पेमेंट तो मजह आ गया अ कि गाता हूं और फिर इस तफ इंडियेन फूट दिखाता हूं ओके बभाई यहेंकि बश जो एक जगे से गब जा जाना तो एसी बसे यहां पर खड़ी रहती है तो हम चलते ही है इस टेडियम की दीवार इस तरफ चलते हैं और उसको बोलते है यह इस टेडियम देखने द यह पर देखो भाई यह प्रक्टिस चल रही है हम चलते गेट साइड और फी देखते हैं कि अन्दर एंट्री याम भाहिन मिलती हैं यह इन्टरनेशनल स्टेडियम सामने था नो मैच होती है गॉल इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम और यहां पर लोगों की लाइन इसलिए लगी है कि यह पैट्रोल डबे में बर बर के गर ले जा रहे हैं कि ऐसी पोजिसन है भाई यहां बहुत महेंगा भी है तो हम चलते इधर कोसिस करते हैं कि हमको एंट्री मिले यार देखने की पास्पोर्ट दिखाएंगे कि इधर देखा भाई यह लोग क्या कर रहे हैं नेट प्रक्टिस कर रहे हैं यह कोई इंट्रनेशनल खिलाड़ी है यह इसे ही है वो देखते हैं नेट प्रक्टिस ओके बाई यह यह यहां पर खेल रहे हैं उसमें से कुछ खिलाड़ी इंट्रनेशनल है लेकिन वह बबल मतलब कहते हैं कोवीड की वज्जे से सब लोग नो एंट्रे तो यही कुछ मसला है इंट्रनेशनल खिलाड़ी इधर श्रिल्लंका इसमें मैच खेलते हैं ना दिवार है ना कुछ भी निए बिना पैसे फोकट में मैच देख सकते हैं यहां पर और यह खिलाड़ी यहां पर प्रक्टिस करें यह बस पड़ी अभी चलते थोड़ा आगे और यह घाल का बस स्टेशन लोकल बसमों का बस डीपो है उसके पीछ से ही रेलवे स्टेशन है इस तरफ हम चलते इस तरफ आपको इस्टेडियम के चारो तरफ गुमाते हैं यह दाल का करकेट इस्टेडियम और इसकी पीच को प्लास्टिक से ड़के रखा है उपर टायर रख दिये यह है फोर्ट डच टाइम का हम चलते इदा अब हम लोग फोर्ट के अंदर जा रहे हैं और यहां पर फोरेन लोग सब यहां गुमने के लिए आते हैं और यहां पर खेल ले किर्केट नॉमेडिक इंडियान अलो और यहां पर किर्केट खेल ले बई देखो अब हम आ चुके हैं फोर्ट के अंदर और यहां पर लोकल लोग खेल रहे किर्केट नॉमेडिक इंडियन वही ने यहां पर यह वीडियो शूट क्या था अब लोकेशन देखके पता चल गया और यह पूरा फोर्ट एरिया है ओल्ट फोर्ट एरिया है यह देखो यहां पर खेले टैनिस यहां पर फोरण लोग पैसा दे के अपने बाप दादा की जमिन देखने आते कि हमारे दादा यहां पर यह करते थे यह करते थे डच पूर्ट गाली विर्टेशार वगेरा वगेरे अब ही हम एक जगह पर आए हैं और इधर लिखा है है हाईवेए फोर्ट एरिया है कोई पैसा नहीं यहां पर और सब लोग आ रहे इधर एक टावर बना हुआ है देख ल कि वाई यह फोर्ट एरिया में बहुत जबर्दस्त जगह यहां पर तो मीचे उस तरफ पूरा रस्ता जाता है लेकिन पहले उपर जाके उपर से व्यू देख लेते हैं फिर जाते नीजे वाले बोलर है थे उनकलाब की बोल यह देखो यहां पर नाल रखी गई है पत्रों सब्सक्राइब के उपार कि ठंडग बनी रहे हैं ओके यह पूरा दीवार और ऐसा ही बना हुआ है उपर से तक तुम मैदान और खड़े रेने के लिए जगे तो खाना यह सब है और यह वाला टावर है इदर से आपको समूंदर का व्यू आता था मेरे को लगता है और इस लंगर डाले हुए और यह स्रिलंकन लोग यहां पर फोटो वगेरा खिच्वाते हुए यह देखो वोरा स्टेडियम सामने बसी स्टेंड वही पर रेलवे स्टेशन यहां पर फोर्ट यहां पर समूंदर यह रही तॉप जैसे हमरा राजस्तान में तॉप होती वैसी इस चाली अमेप दिया गया हम लोग यह से एंटर हुए इदर से ओके इधर ओके इधर ओके इसके बीच में सह आए और यहां से अब यहां पर आए अब देख लो आप पूरा फोर्ट गूमने में कितना तॉम लगेगा यहां से यह से जाएंगे मार्लिव यहां तक तो दोस्तों फिलाल हम गाल कई फोर्ट की दिवार पर बैठे हुए और सामने की तरफ समुंदर का विउ है और इस दिवार के उपर से जब नीचे की तरफ देखते हैं तो भाई साब रात को सपनार्ग सपने में भी डर लगेगा देख लिए यह कितना नीचे हैं और सामने उस पानी के अंदर जाज लंगर डाले हुए हैं देख सकते हैं आप वहां पे यह देखो इसके बार में लिखा हुआ है और इसा फोर्ट एरिया गूमने के बाद हम लोग आगे हैं दूसरी साइड एनकी इस साइड और इस्ट में आपको दिखेगा यहां पर बुद्दा काभी बढ़िया बुद्दा है और यहां पर हम डूंट रहे हैं वेज फूड रेस्टोरंट तो यहां पर एक वेज फूड रेस्टोरंट दिखा रहा है मैं आपको दिखाऊंगा कि यहां पर वेज में आपके लिए क्या ओप्शन है और होटल कॉंस्टी है यह बी यह इस सूपर मॉल में आए था और इसका नाम तो सद कार्गी लिया ऐसा कुछ है यहां से हमने दूद लिया एक लिटर तीन सो तीस रुपया ड़ी ले लिया और कुछ चिप्स ले लिए जिस पे वेज का सिंबॉल है और कुछ और क्या लिया बढ़ी तू चिप्स और यह ले बाकि हमारे पस कुछ गाहों वहां से लेकर के आयते वह सब है तो सब मिला के खा लेंगे तो इस तरह से आप वेज फूड का उप्सन नहीं है तो ऐसे कुछ कर सकते हैं यह रहा फूड इस्टोर फूड सीटी इसका नाम है कर दो दो गाल में हमारे लिए यह जगह थी जहां पर हमने स्टे किया था यह देख लिगी जिए अभी यह पर पावर नहीं है पावर कट हो गया एक गंटे के लिए तो यह बिग साइज बैड है इसका हमने 11 डोलर पे किया बाथरूं ट्वालेट सब कुछ अटेच हैं और बढ़िया फैसिलेटीस में इसके सामने बाहर के तरफ कुछ है साभी एकडम ओके बाई तो हम रोके थे यहां पर इनके यहां पर और इनके यह एड्रेस होटल नेम डेरिक्स इन डेरिक्स इन डेरिक्स इन गोल्ड श्री-लंका ओके तो बुकिंग.com से बूक कर सकते हैं बह तो गाल सिटी के पास में हैं ओके ओके सार बाई बाई गुड बॉर्निंग दोस्तों बंसी बिश्णो यह बार फिस से गाल सिरिलंका से अपका स्वागत है अभी हम लोग जा रहे हैं गाल से मेरी चा ज्यादा दूर नहीं है 35 किलमेटर है यहां पे कार है जो मैं खास दिख जूपी की है मजा रहे देखने में लगने में भी बहुत अच्छी लग रही प्यूरी सी क्यूट की लेकिन यह सायद से चाइना में बनी हुई है ऐसा कुछ है मैं पता मिका लिखा नहीं है लेकिन है बहुत प्यारी कार इसकी दरवजा से खुलता है साइड में और एक दरश ही है आप आरे हो नहीं स्क्रीन सॉट कर लिए यह नंबर है वह जो अभी जिन भाई से मिले दे वह नहीं का नाम है जौन निलो और बहुत अच्छे इंसान है जो यहां पर हमसे बात भी करते हैं मजा आती है उनसे मिल करके और हमने लिया यहां पर वाटर बोटल 70 15 रुपय के आसपर बोटल मिल गी अंकल जी हमको रिक्सा में बस इस्टेंड तेक चोड़ेंगे 200 लेंगे 200 याने एक डैड़ किलमेटर है यहां से तो हो गए आपका 50 रुपया तो देर से गुड़ फ्राइज अ यहां प्राम इंडिया यह सर कि अरमारी टुक टुक की स्वारी स्टार्ट होगा फिलाल हम पहुंच गें गाल बस इस्टेंड पर जितने भी रिक्सान है है मेंड इंडिया वाय कि रिक्सा टुक टुक अवरिवन और हमने इस्टेडियम के ठीक सामने यह रहा गॉल इस्टेडियम यह वस स्टेंड और इस तरह आपका रहलो इस्टेशन तो अब यहां से जाएंगे मिरिशा, मिरिशा के लिए बस पकड़ेंगे, लेकिन सबसे पहले हम बस कहां से मिले कि वह डूंडते हैं और इधर पूरा लोकल बसों का बस लिपो है, ओके, नो, no, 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 find bus from here. ओके, हम इस दुकान पर आये दे, फ्रूट की दुकान है, पान लेना था पान तो, यहां की कार देखो यार, बढ़िया है न, चमकाते हैं, यहां के लोग गाड़ियों की साफसभाई बहुत बढ़िया रखते हैं, तो वह अंकल जी को 400 या 40 में कुछ पता नहीं चल रहा है, बोलते है 40 का बोलते है 400 में, बोला यह क्या बात होगी यार, 40 में 400, फिर वो में को बोड दिखा है, बोले यार, यह दो 40 रूपीज है, तो अभी हम चलते हैं, यहां से यह देखो, कलर फूल बस है, 350 नंबर की बस जाएगी, विरिशा के लिए, विरिशा के लिए, यहां का म्यूजिक बहुत जबर्दस्त है, बस में यह की दून बलती रहती है, जैसा की भाई ने बताया, और यह बस सब मेड इन इंडिया ही है, दोस्तो थोड़ी देर उदर उदर पूस्ताज करने के बाद हमें बस मिली गई, कितनी सांधार बस है, मेड इंडिया एमदावाद मे बनती हैं, लेकिन अभी इसकी सकल सूरत यहां लाके बदल दी जाती है, पूरा मॉडिफिकेशन करके इसको सांधार सजाया जाता है, यह यहां की लोकल को हो, यहां आक्सपस को यही बसे हैं सब, तो अभी हमारी जर्नी गॉल टू मिरिशा स्टार्ट हो गई है, समूंदर क साथ साथ यह वाला ट्रिप कंटिन्यू करते हैं, दोस्तों, जिस तरह से हमने कॉलम बसे गॉल तक ट्रेन में समूंदर किनारे यात्रा की थी, वैसे ही कुछ यहां पे देखने को मिल रहा है, कि गॉल से मिरिशा तक आपको बस में समूंदर के किनारे यात्रा करने को मिलती है, पुरी रोड के साथ साथ आपको समूंदर का खुबसूरत नजारा दिखता है, यहां के शांदार घर बनाई हुए वह दिखते हैं और कुछ जाड़ियां जो अनोकी जाड़ियां हैं। फिर दिया जो जो जाड़ियां हैं। हेलो तो फिलाल दोस्तों हम पहुंचू के मिरी चाह गाले से मिरी चाह आने में हमें लगा एक गंटा बस से और बस में हमारे से रुपया लिया गया तीन सो अशी कि ऐसी कलरफूल बसों में ट्रेवल करने का मज़ा और अंदर एक तरह का एक म्यूजिक बजता है और यह बहुत सारे फॉरेनर यंगर्स लड़के लड़कियां गूम रहे हैं कहीं भी पूरे स्री लंका में चले जब आपको हजारो हजार मिल जाएंगे स्री लंका वाले से ज इधर देखो कई भी देखो अब हमारी होस्टल की लोकेशन आने वाले है तीन मिनिट का रस्ता था अब ही वेल देखने का पचास डॉलर चार्ज है फ्री लंका के 9000 रुपे जिसको देखनी हो चलिए जाए और दो गंटे की जाज सपारी में आपको देखने को मिल जाएग सब्सक्राइब तो वहीं रेट चलिए क्यों कि पंदरा कैसे होगा मजा आगया हमारे यहां पर सूपर मार्केट यहीं पर है तो जो भी कुछ सामान लाना को हम से यहां से लेहाएंगे और हमारा ऑस्टाल इस तरह पंदर है तो हमको मिलके हमारा उस्टाल और इसका हमने दिया चोति सो पचाश रुपया नहीं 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 तो सिरी लेंका नहीं यह तो लोगों का इन सो रुपय में समंदर के पास में और मिरिशा वन अप ड़ फेमास लोकेशन स्रिल्लंका की है उसके ठीक बगल में और यहां सामने ही मौल है बढ़िया मजा है कि मुझे लगता है एक ही जगे हम दो दिन रह सकते हैं और वहां पे स्रिल्लंका का फ्लैग तो हमारा उस्टल साइड इधर ही कही है रूम एक एर कंडिशनिंग मजा आजएगे देखो हमारा ली किच्चन है